Hello guys, tech with Subhash के न्यू एंड फ्रेश video में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस मैं हूं आप सभी का दोस्त सुभाष शर्मा एंड आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से जो है वो आप अपनी photo main texture effect add कर सकते हो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यह texture effect होता क्या है। तो अभी आप देख सकते हो कि मेरी photo ये नॉर्मल है, अभी मैं इसमें texture effect डाल के दिखाऊंगा। तो अभी आपके सामने जो photo दिखाई दे रही है इसमें texture effect ऐड है। तो इस तरीके से जो है वो आप अपनी photo में भी किस तरीके से ये इफेक्ट ऐड कर सकते हो, तो आज के इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड पास में आने वाले घंटे को भी दबा दीजिए। तो बात कर लेते हैं हमारे टॉपिक पर।
गाइस ये जो texture effect है वो देने के लिए आपको एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हो कि मेरे पास ये pixellab app है। तो आपको क्या करना है, इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। इसका आइकन देख लीजिए, इसका नाम है pixellab. और बाय the way अगर आपको प्ले स्टोर पे ये नहीं मिलता है तो मैं इसके लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से भी आप आसानी से इसे डाउनलोड कर सकते हो। तो अब मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, तो आपको भी अपना ओपन कर लेना है ये pixellab. तो ये अभी ओपन हो रहा है, तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ गया है। तो अब आपको करना क्या है, ये जो टेक्स्ट आ रहा है न्यू टेक्स्ट, इसको हमें डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए ऊपर आप देख सकते हो ये डिलीट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और ये जो कंफर्म के लिए हम ओके कर देंगे, तो ये डिलीट हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो अब आपको वो पिक यहाँ पर डालनी होगी जिसमें आप जो है वो texture effect डालना चाहते हो। तो उसके लिए ये प्लस का ऊपर आप आइकन देख सकते हो, इस पर क्लिक करना है और फ्रॉम गैलरी पे आपको क्लिक कर देना है। फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करने के बाद आपको वो तस्वीर चुननी है जिसमें आप जो है वो texture effect डालना चाहते हो। तो ये मेरी पिक है, मैं इसे ले लेता हूँ। तो इसमें मैं जो texture effect है वो डालना चाहता हूँ। तो यहाँ पर ये आ गई है, तो यहाँ से हम क्रॉपिंग कर सकते हैं। इस तरीके से आप करना चाहो तो वो कर सकते हो। और ये देख लीजिए क्रॉपिंग आप आसानी से इसे कर सकते हो। और बाद में क्रॉपिंग वगैरह हो जाए तो आपको ये राइट का नीचे चिन्ह दिखाई दे रहा होगा, ये आइकन है, इस पर क्लिक कर देना है। और वहाँ जाने के बाद यहाँ से देख सकते हो इसे एडजस्ट कर देना है जिस तरीके से आप एडजस्ट करना चाहो। देख लीजिए, ये देख लीजिए यहाँ से ज़्यादा और कम होता है, आप अपने हिसाब से कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर ये इतना रहने देता हूँ, ये मुझे अब ठीक लग रहा है, ये रहने देता हूँ। और यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहूँगा कि ये जो मेरी पिक है ना वो पीएनजी में है, पीएनजी फॉर्मेट में है। तो आपको भी अपनी पिक जो है वो पीएनजी फॉर्मेट में कर लेनी है, जिससे कि ये हमारा जो texture effect है वो अच्छी तरीके से एडजस्ट हो जाए और अच्छी तरीके से लगे। अगर आपको नहीं पता है कि पीएनजी क्या होता है और किस तरीके से हम अपनी photo को पीएनजी में बना सकते हैं, तो ऊपर आई के बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख लीजिए जिसमें मैंने आपको बताया कि पीएनजी क्या होता है और किस तरीके से आप जो है वो अपनी photo को पीएनजी में बना सकते हो। तो ऊपर मैंने चार तरीके बताए हैं, ऊपर आई के बटन पे क्लिक करके आप वो वीडियो देख लीजिए। तो अब बात कर लेते हैं जब आपकी photo पीएनजी में होगी तब आप इसमें texture effect जो है वो कैसे लगाओगे। तो नीचे आप देख सकते हो दो नंबर वाला ऑप्शन है, ए लिखा हुआ है ना नीचे नीचे, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो ये कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा और ए वाले से ऑप्शन से आगे एक ऑप्शन और है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और आगे चले जाना है। और आगे चले जाने के बाद कलर के जस्ट साइड में आप देख सकते हो राइट साइड में एक टेक्सचर का ऑप्शन है। ये जो टेक्सचर का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऐसा कुछ ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर गैलरी का आइकन सा बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे हम। क्लिक करने के बाद ये जो हमारी गैलरी है वो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर हमें वो photo चुननी है जो हम अपनी photo के अंदर लगाना चाहते हैं, यानी कि टेक्सचर जो इफेक्ट है वो हम अपनी photo में कौन सा देना चाहते हैं, तो वो photo ले लेनी है। यहाँ पर मेरे पास ये जो photo ऐसे मैं चुन लेता हूँ। तो ये मेरे जो चैनल का होम पेज का जो स्क्रीनशॉट है वो मैंने ले रखा है। तो आप भी जो photo लगाना चाहते हो वो ले लेना है। तो यहाँ पर क्रॉपिंग वगैरह आप करना चाहो तो वो कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर राइट आपको कर देना है। तो मैं यहाँ पर राइट कर देता हूँ। राइट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो हमारा texture effect है वो अच्छी तरीके से एडजस्ट हो गया है। अब मैं आपको बताता हूँ, नीचे आप देख सकते हो कि ये स्केल है, यहाँ पर प्लस माइनस लिखा हुआ है। इससे आपको करना क्या है, देख लीजिए, आप ज़्यादा करोगे ना तो ये देख लीजिए, कम करोगे तो इस तरीके से होगा और ज़्यादा करोगे तो इस तरीके से होगा। तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए कि कहाँ मुझे क्या कुछ चाहिए। तो मैं यहाँ पर मुझे ये अच्छा लग रहा है गाइज, तो मैं यहाँ पर ये रखूँगा। तो आप अपने हिसाब से रख सकते हो। मुझे इतना ये ये ठीक लग रहा है मुझे, आप अपने हिसाब से रख सकते हो। आपको ये नहीं है कि आप मेरी तरह करो, आप अपने हिसाब से रख सकते हो। तो इतना कुछ करने के बाद यहाँ पर राइट का ऑप्शन है गाइज, इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो ये texture effect जो है वो हमारा लग चुका है, लेकिन ये अच्छे तरीके से मतलब लग नहीं रहा है। तो अब आपको क्या करना है, ये texture effect के आगे है ओपेसिटी और आगे है स्ट्रोक। तो इस स्ट्रोक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये अभी ऑफ है तो हमें इसे ऑन करना होगा। ये अभी ये जो है वो ऑन हो गया है। उसके बाद ये देख लीजिए हमारी photo ke चारों तरफ आउटलाइन सी बनी हुई है। इस आउटलाइन को आप जिस कलर में रखना चाहो वो कलर आप यहाँ पर चुन सकते हो। अभी मैं ब्लैक चुन लेता हूँ। ये देख लीजिए ब्लैक हो गया, वाइट हो गया, रेड हो गया। जिस कलर की आपको चुननी है ना वो चुन लीजिए। तो मैं यहाँ पर ये कलर चुनने वाला हूँ, मुझे ये अच्छा लगा तो मैं यहाँ पर ये चुन लेता हूँ। आपको अपने हिसाब से कर लेना है। तो मैं यहाँ पर ये जो येलो कलर है वो ले लेता हूँ। और नीचे थोड़ा आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर भी प्लस माइनस है। तो यहाँ पर जितनी आप ज़्यादा करोगे ना ये जो हमारी आउटलाइन है वो ज़्यादा हो जाएगी, जितनी आप कम करोगे वो कम हो जाएगी। तो आप अपने हिसाब से ये आउटलाइन रख सकते हो। मुझे इतनी रखनी है, आप अपने हिसाब से रख लेना। तो इतना कुछ होने के बाद आपको राइट कर देना है। देख लीजिए ये जो texture effect है वो पूरी तरीके से हमारी photo में आ चुका है। तो इस तरीके से हम जो है वो अपनी photo में texture effect लगा सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं आप इसे सेव कैसे करोगे। तो ऊपर आपको ये देख लीजिए एस डी कार्ड का ऑप्शन बना हुआ है ना, एस डी कार्ड का ऑप्शन, तो इसको आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन है, save a project, save as a image. तो सेव एज इमेज पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी आप चेक कर सकते हो, जो भी आपको क्वालिटी रखनी है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मीडियम, हाई, लो जो भी आप रखना चाहो वो रख सकते हो। और उसके बाद सेव टू गैलरी पे क्लिक करके हमारी ये जो photo है वो सेव कर लेनी है। तो ये भी सेव हो रही है, ये फाइनली सेव हो चुकी है। और आप चाहती हो कि ये जो हमारी photo है पी एन जी में सेव हो, तो उसके लिए आपको करना क्या है, ये जो चौथा ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये जो चौथा ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे और ये जो ट्रांसपेरेंट का ऑप्शन है इसे क्लिक कर देंगे, जिससे कि हमारी photo है जो पी एन जी में हो जाएगी। तो अगर आप इसे सेव करना चाहते हो तो ऊपर ये जो एस डी कार्ड का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और सेव इमेज पे क्लिक करके सेव टू गैलरी पे क्लिक करके हम इसे सेव कर लेंगे। तो इस तरीके से जो है वो हम ये जो texture effect लगा सकते हैं और अपनी photo को जो है वो सेव कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से जो है वो आप जो टेक्स्ट में ये जो texture effect लगाओगे। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, मैं इसे थोड़ा बैक कर लेता हूँ। ये जो बैक हो गया और ये जो हमारी photo है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ये जो मैंने डिलीट कर दी। अब हम टेक्स्ट ऐड करेंगे। टेक्स्ट ऐड करने के लिए ऊपर प्लस का आइकन आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे और टेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। और उसके बाद ये जो टेक्स्ट आ गया है इसे हम एडिट करेंगे। एडिट करने के लिए जो ए वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और ये जो एडिट का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके हम यहाँ पर जो भी अपना टेक्स्ट लगाना चाहते हैं वो टेक्स्ट लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सब्सक्राइब, सब्सक्राइब लिख देता हूँ और यहाँ पर मैं इसे ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद यहाँ पर इसकी साइज़ जो भी आप रखना चाहो वो रख सकते हो। तो मैं इस साइज़ थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ा लेता हूँ जिससे कि हमें ये जो texture effect है वो अच्छे तरीके से दिखाई दे। और ये ये मैं इतना रखूँगा और राइट कर दूँगा और इसे थोड़ा बोल्ड भी कर देता हूँ जिससे कि ये जो है वो अच्छी तरीके से दिखाई दे। तो ये फाइनली ये जो गाइज हमारा जो इफेक्ट है हम लगाएंगे। तो इसके लिए ये जो ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये जो एडिट डिलीट, इसे हम स्क्रॉल करेंगे आगे और ये जो texture effect है वो हमें देखने को मिल रहा है। तो इस पर हमें क्लिक करेंगे और फ्रॉम गैलरी में जाके यहाँ पर गैलरी का आइकन है इस पर क्लिक करके हम अपनी कोई भी photo ले लेंगे जो हम अपनी जो photo में लगाना चाहते हैं। तो अभी मेरे पास कुछ ही भी नहीं है, ये जो मेरी photo है यही मैं लगाना चाहता हूँ। तो इसमें मैं क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद मैं इसे क्रॉपिंग वगैरह करना चाहूँ तो कर सकता हूँ और राइट कर दूँगा। राइट करने के बाद यहाँ पर अभी देख सकते हो कि ये जो हमारी photo में जो photo है वो हमारे ये जो सब्सक्राइब वाला नाम है इसके अंदर आ चुकी है। तो अब देख लीजिए आप इस तरीके से जो है वो नीचे से ज़्यादा या कम कर सकते हो। तो इस तरीके से आप जो है वो अपनी टेक्स्ट में भी आप ऐड कर सकते हो। तो मुझे ये वाला जे ये ये हाँ अभी ठीक लग रहा है और मैं राइट कर देता हूँ। तो इसे भी आप सेव करना चाहो तो ऊपर ये जो एस डी कार्ड का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके सेव इमेज पे क्लिक करके सेव कर सकते हो। तो इस तरीके से जो है वो हम photo में और अपने टेक्स्ट में जो है वो हम ये ऐड कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा इफेक्ट ये लग रहा है गाइज मुझे, ये देख लीजिए अच्छा इफेक्ट लग रहा है मुझे अभी, आप आप देख सकते हो मुझे तो अच्छा इफेक्ट लग रहा है। आप जितना मतलब कि बड़ा हमारा टेक्स्ट होगा उतना अच्छा जो इसमें आपको देखने को मिलेगा। तो फाइनली गाइज ये जो हमारा तरीका था वो बिल्कुल बेस्ट है, आप देख सकते हो।
इस तरीके से जो है वो हम अपनी photo में और जो टेक्स्ट में texture effect ऐड कर सकते हैं। तो फाइनली गाइज अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड अनलाइक भी आप कर सकते हो और रीज़न मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।